हेलो बच्चों, welcome to my YouTube channel. और आज हम करने वाले हैं क्लास टेन की साइंस की वर्कशीट नंबर थर्टी टू, जो आपकी सिक्सटीन नाइन की वर्कशीट है, जिसके अंदर बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक जो है वो हम पढ़ने वाले हैं, वो है धातु और अधातु। एक धातु और उसका उल्टा अधातु, ठीक है, मेटल्स एंड नॉन मेटल जिनको हम बोलते हैं। तत्वों को उनके गुणधर्मों के आधार पर धातु और अधातु में वर्गीकृत किया जा सकता है। जो भी तत्व हमें मिलते हैं आसपास, जो भी चीज़ें हमें मिलती हैं, उनको दो तरह से वर्गीकृत किया जाता है, एक तो धातु और एक अधातु। धातु जैसे कि आयरन हो गया, लोहा, एल्यूमिनियम, ठीक है, चांदी, ए यू जिसका होता है, और कॉपर जैसे तांबा जो होता है। उसके बाद में है अधातु के कुछ उदाहरण जैसे हाइड्रोजन, नाइट्रोजन, सल्फर, ऑक्सीजन, ये अधातु हैं हमारे पास, ठीक है। उसके बाद में धातुओं के गुणधर्म। भौतिक गुणधर्म में आपको ये बैटरी दिखाई हुई है, एक बल्ब दिखाया हुआ है, एक स्विच दिखाया हुआ है, एक ये जो है जांच के लिए धातु, ठीक है। तो ये इसका दिखाने का मतलब क्या होता है कि जो धातुएं होती हैं ना, वो विद्युत की सुचालक होती हैं, ठीक है। जब आप इन दोनों तारों को जोड़ोगे ना, तो ये जो बल्ब है ये जल उठेगा, ये चमकना शुरू हो जाएगा जैसे हम नॉर्मल जलाते हैं, ठीक है। उसके बाद में दूसरा देखो, आपको एक टेस्ट ट्यूब दी हुई है, वो एक बिक्कर में आ रही है, ऊपर एक टे, उल्टी टेस्ट ट्यूब रखी हुई है स्टैंड के साथ। ये क्यों दिया हुआ है? धातुएं जो हैं वो भाप की क्रिया जो है वो करती हैं और उनके अंदर आप कह सकते हो कि इनका जो तापमान होता है, चाहे वो गलने का हो, ठीक है, या पिघलने का हो, वो उच्च होता है, ज़्यादा होता है, ठीक है। उसके बाद में बात करते हैं धातुओं के रासायनिक गुणधर्म से। रासायनिक गुणधर्म से क्या होता है, देखो, वायु के साथ अभिक्रिया, वायु के साथ अभिक्रिया हम धातु पढ़ रहे हैं, उसके बाद में दोनों में अंतर भी करेंगे। सो, धातुएं जो हैं धातु ऑक्साइड बनाती हैं जब भी वायु के साथ अभिक्रिया करती हैं। धातु और ऑक्सीजन क्या बनाएगा? धातु ऑक्साइड। जैसे दो कॉपर प्लस दो ऑक्सीजन मिलके क्या बना रहे हैं? दो कॉपर ऑक्साइड। चार एल्यूमिनियम तीन ऑक्सीजन मिलके क्या बना रहे हैं? एल्यूमिनियम ऑक्साइड, ठीक है। धातुएं ऑक्सीजन के साथ अलग अलग तरह से अभिक्रिया दिखाती है। अब देखिए, आपको एक इंपॉर्टेंट पॉइंट दिया है कि सोडियम और पोटेशियम है ना, वो वायु में आकस्मिक, आकस्मिक मतलब एकदम से आग पकड़ लेते हैं। इसे रोकने के लिए उन्हें कहाँ पे रखा जाता है? कैरोसिन के तेल में डुबो कर रखा जाता है। दूसरा पॉइंट देखिए, मैग्नीशियम, एल्यूमिनियम और जिंक और लेड, ये वायु के साथ धीरे अभिक्रिया करते हैं। इन तत्वों पर ऑक्साइड की परत चढ़ जाती है, ठीक है। उसके बाद है आयरन, वायु में गर्म करने पर प्रज्वलित नहीं होता, लेकिन ज्वाला में लोह चूर्ण डालने पर वह तेजी से जलने लगता है। यानी कि सीधे लोह की छड़ डाल दोगे ना तो वो जल्दी से नहीं जलेगी, पर उस लोह की छड़ का छोटा सा छोटा छोटा चूर्ण बना लो तो वो एकदम से प्रज्वलित होता है, ठीक है। कॉपर भी प्रज्वलित नहीं होता, लेकिन उस पर काले रंग की पैराऑक्साइड की परत चढ़ जाती है, काला होना शुरू हो जाता है ना कॉपर, ठीक है। चांदी और सोना ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया नहीं करते हैं, ठीक है। चांदी और सोना। जल के साथ अभिक्रिया की बात अगर करें तो क्या होगा? धातु और जल क्या बनाएंगे? धातु ऑक्साइड और हाइड्रोजन।
ठीक है, धातु हाइड्रोक्साइड बनाते हैं बच्चे, ठीक है। धातु ऑक्साइड और हाइड्रोजन, और धातु ऑक्साइड का फिर जल के साथ जब हम करवाएंगे रिएक्शन तो वो बनाएंगे धातु हाइड्रोक्साइड। हाइड्रोक्साइड यानी कि पानी जिसमें आता है, ठीक है। उसके बाद में एक आप देखिए कि ऑक्साइड में उभय उभयधर्मी ऑक्साइड दिए हुए हैं। उभयधर्मी क्या होते हैं? वो ऑक्साइड जो अम्ल और क्षार यानी कि एसिड और बेस दोनों के साथ जो है वो अभिक्रिया करते हैं, जैसे जिंक और एल्यूमिनियम के ऑक्साइड्स, ठीक है। उसके बाद हम बात करते हैं धातुओं की। अब धातुओं के अंदर क्या होता है, कौन किसके साथ क्रिया करता है, तो केवल भाप के साथ कौन कौन क्रिया करता है, एल्यूमिनियम ए एल एफ ई यानी कि आयरन लोहा, जेड एन यानी कि जिंक। जल के साथ अभिक्रिया नहीं करते कौन कौन, लेड नहीं करता पीबी, कॉपर यानी कि तांबा नहीं करता, ए यू सोना नहीं करता और ए जी सिल्वर यानी कि चांदी नहीं करती। ठंडे जल के साथ क्रिया कौन करता है, सोडियम, पोटाशियम और कैल्शियम। गर्म जल के साथ कौन करता है, मैग्नीशियम। और कैल्शियम और मैग्नीशियम जल के साथ अभिक्रिया करने पर तैरने लगते हैं कि ऊपर ऊपर तैरने लग जाएंगे वो। तो उदाहरण के तौर पे आपको नीचे देखो कुछ रिएक्शंस दी हुई हैं बच्चे, ठीक है। जैसे कुछ अभिक्रियाएं हैं, दो सोडियम का दो पानी के साथ जब अभिक्रिया हुई तो उसने सोडियम हाइड्रोक्साइड, हाइड्रोजन और ऊष्मा बनाई। वैसे ही मैग्नीशियम की कराई दो हाइड्रोजन के साथ तो उसने मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड और पानी बनाया। एल्यूमिनियम की दो पानी तीन पानी के साथ रिएक्शन हुई तो उसने एल्यूमिनियम ऑक्साइड और क्या बनाया, हाइड्रोजन बनाया, ठीक है। उसके बाद में देख लेते हैं धातुओं और अधातुओं में डिफरेंस यानी कि इनके बीच में विभेद। ये बहुत ही जरूरी प्रश्न है आपका, बहुत ही जरूरी, पांच नंबर में आता है कई बार, ठीक है। तो धातुओं में और अधातुओं में कुछ गुणधर्म देखते हैं, उनके हिसाब से हम इनके बीच में अंतर देखेंगे। धात्विक चमक, धातु जो होते हैं उनकी सतह जो होती है वो चमकीली होती है, अधातुओं की सतह जो है वो चमकीली नहीं होती, एक आयोडीन को छोड़ के, आयोडीन चमकीला होता है। कठोरता, धातुएं जो है वो कठोर होती है, लेकिन लिथियम, सोडियम और पोटेशियम जो होते हैं ना वो मुलायम होते हैं, उनको आप चाकू से काट लेते हो, जैसे आपका इरेजर नहीं होता रबड़ जिससे आप इरेज करते हो वह उसके जैसे होते हैं। यदि अधिकतर कठोर जो अधातु होते हैं वो अधिकतर कठोर नहीं होते, पर कार्बन का अपरूप अपरूप होता है एक कार्बन का, जिसको एलोट्रोप बोलते हैं इंग्लिश में, वो क्या होता है, हीरा बहुत जो है वो सख्त होता है, बहुत हार्ड होता है, ठीक है, बहुत कठोर होता है। रूप, धातुएं कमरे के तापमान पर ठोस रूप में पाई जाती है, पर अपवाद कौन है, मरकरी और पारा, जो आप थर्मोमीटर के अंदर देखते हो ना, वो रूम टेम्परेचर के ऊपर कमरे के तापमान पे क्या होती है, द्रव रूप में पाई जाती है। अधातुएं ठोस तथा गैसीय रूप में अपवाद ब्रोमीन तरल है। धातु अधातुएं जो होती हैं वो ठोस रूप में पाई जाती हैं या गैसीय गैसीय रूप में पाई जाती है कमरे के तापमान पर, पर जो हमारी ब्रोमीन है ना वो तरल अवस्था में पाई जाती है एक धातु होकर। आघातवर्ध्यता, कुछ धातुओं को पीटकर पतली चादर के रूप में परिवर्तित किया जाता है, उनको बोलते हैं आघातवर्धीय धातुएं। कुछ अधातुएं धातुएं आघातवर्धीय होती है, पर अधातुएं जो है वो आघातवर्धीय नहीं होती है, उनकी पतली चादरें नहीं बनाई जाती, उनको अगर आप पीटोगे तो वो टूट जाएंगे।
तन्यता, धातुओं को पतली तारों में खींचा जा सकता है पर अधातुओं को नहीं खींचा जा सकता, अगेन वो टूट जाएंगी, ठीक है। ये बाद में देखिए विद्युत ऊष्मा व ऊष्मा के चालक। तो जो धातुएं होती हैं ना वो ऊष्मा और विद्युत की सुचालक होती हैं, पर सीसा यानी कि लेड और मरकरी को छोड़ के ये कुचालक होती हैं। अधातुएं जो हैं वो ऊष्मा की कुचालक होती हैं, ग्रेफाइट जो होता है वो सुचालक होता है, इसमें भी एक अपवाद है। घनत्व, घनत्व सामान्यतः जो हमारी धातुएं होती हैं उनका घनत्व ज़्यादा होता है और उच्च गलनांक होता है, गलने का जो टेम्परेचर होता है, ठीक है, तापमान वो ज़्यादा होता है। पर सोडियम और पोटेशियम ऐसे हैं जो जिनकी घनता ज़्यादा नहीं होती और जो उच्च गलनांक के भी नहीं होते, ठीक है। सामान्यतः धातुओं का घनत्व और गलनांक दोनों ही कम होते हैं, ठीक है, क्योंकि ये गैसीय या तरल अवस्था में जब होती हैं तो आप देख लो कि सॉलिड लिक्विड गैस जब आप करते थे, ठीक है। ध्वनिक, ध्वनिक का मतलब क्या होता है, जो जिस पे ऊपर अगर हम चोट लगाते हैं, जिनके ऊपर अगर हम किसी चीज़ से मारते हैं तो वो आवाज़ पैदा करे। तो धातुएं की कठोर सतह से टकराकर आवाज़ आती है। जैसे आप अपने स्कूल के अंदर घंटी नहीं बजती होती या मंदिर के अंदर जो घंटी है, तो वो इसकी एग्जाम्पल है कि ध्वनिक होते हैं। और जो अधातुएं होती हैं वो ध्वनिक नहीं होती। आपने क्या करना है, अपनी जो रबड़ है, इरेजर जो है उसको एक साथ टकरा के देखना, या दो पेज है उनको एक साथ टकरा के देखना, या दो लकड़ियां लेके टकरा के देखना, बहुत कम आवाज़ जो है वो आती है, इतनी ज़्यादा नहीं आती, ठीक है। तो ये थी हमारी worksheet आज की, ठीक है। सो अब इसके क्वेश्चंस पे चलते, छोटे छोटे क्वेश्चन हैं, दो मिनट में हो जाएंगे, तो चलते हैं क्वेश्चंस पे। ये पहला क्वेश्चन हमारे पास है, ऐसी धातु का नाम बताइए जो कमरे के ताप पर द्रव रहती है, तो वो आएगा आपका मरकरी, जिसको हिंदी में पारा बोला जाता है, ठीक है। तो आप उसके हिसाब से देख लेना। आघातवर्ध्य या तन्य का अर्थ बताइए। आघातवर्ध्य कुछ धातुओं को पीटकर पतली चादरें बनाई जा सकती हैं, ऐसी धातुओं को आघातवर्ध्य कहते हैं। तन्य क्या होता है, धातुओं का वह गुण जिसके द्वारा उन उनके तार खींचे जा सकते हैं, यानी कि पतली तार बनाई जा सकती है, उन ऐसी धातु को तन्य कहते हैं, ठीक है। सोडियम और पोटेशियम को तेल के अंदर संग्रहित क्यों किया जाता है? सोडियम और पोटेशियम जो है अत्यधिक क्रियाशील धातु हैं, ये वायु के साथ अभिक्रिया कर आसानी से आग पकड़ लेते हैं, इसीलिए सोडियम को या पोटेशियम को किस में रखा जाता है, केरोसिन के तेल में डुबो के, मिट्टी के तेल में डुबो के रखा जाता है, ठीक है। उसके बाद में उभयधर्मी ऑक्साइड क्या होते हैं, तो उभयधर्मी ऑक्साइड हमारे पास क्या होते हैं, देखिए इसके दो उदाहरण भी हमने देने हैं। तो जो धातु ऑक्साइड अम्ल और क्षारक दोनों से अभिक्रिया कर लवण और जल बनाते हैं उन्हें उभयधर्मी ऑक्साइड कहते हैं। एल्यूमिनियम ऑक्साइड, जिंक ऑक्साइड कुछ धातु उभयधर्मी ऑक्साइड हैं। एल्यूमिनियम और जिंक के जो ऑक्साइड्स हैं वो इसके एग्जाम्पल्स हैं, उदाहरण है, ठीक है। तो ये रहे हमारे तीन question, second, third and fourth. उसके बाद में ये रहा फर्स्ट क्वेश्चन। तो सारे के सारे इतने से पेज पे आ गए, that's all.